हेलो गार्स स्वागत है आपका अमारे चैनल मैथमेटिक्स मी के अंदर आज हम करने जा रहे हैं सबसे पहले स्टेप के अंदर हम क्या करते हैं इसको सौल करने के लिए जो भी right hand side के अंदर values दी हुई है root के अंदर उनके factors में बार देते हैं तो क्या हो जाएगा root 112 का हो जाएगा 2 x 2 x 2 x 2 x 7 plus root 7 x 7 x 7 यह हो जाएगा इनके factors इसके बाद हम क्या करते हैं जो common out आ रही है root से उनको हम बाहर ले लेते हैं root से तो second step के अंदर हम ने क्या किया है 4 root 7 plus 7 root 7 कर दिया है right hand side के अंदर अब हम third step के अंदर क्या करते हैं जो भी right hand side के अंदर add हो रहा हैं उनको add कर लेता हैं तो 4 plus 7 क्या हो जाएगा 11 root 7 यहां से अब third step के अंदर हम left hand side and right hand side को देखेंगे तो 11 11 दोनों में common out हैं तो वो दोनों एक दूसरे cancel out हो जेंगे और क्या बज़ेगा root n equals to root 7 तो यहां से सीधा हमारे पास square करेंगे तो n की value हो जाएगी और वो होगी 7 तो इसका सही answer हो जाएगा d is the correct answer